हेलो एवरीवन, आज है 30 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Indiabulls Housing Finance के बारे में। दो सौ ग्यारह रुपये का शेयर है, प्रमोटर ने काफ़ी बड़ी होल्डिंग अपनी बेची है। प्रमोटर के पास अब जो होल्डिंग बची है वो 10% से भी कम है, 9% के आसपास होल्डिंग है प्रमोटर के पास। और प्रमोटर अगर देखा जाए तो वो स्टेप डाउन भी कर चुके हैं, नया मैनेजमेंट आया है और वो काम कर रहा है यहाँ पर। लेकिन प्रमोटर ने जो अपनी होल्डिंग बेची उसके बदले जिन्होंने होल्डिंग खरीदी वो भी कोई छोटे मोटे लोग नहीं है, ब्लैकस्टोन और, और कई सारे बड़े बड़े ग्रुप्स हैं जिन्होंने Indiabulls Housing Finance में खरीदारी करी है। कुछ लोग कहते हैं कि Indiabulls Housing Finance की नई पारी शुरू होने वाली है, कुछ लोग ये कहते हैं कि भैया अगर इतनी ही अच्छी, अच्छी कंपनी थी तो प्रमोटर क्यों बेच रहे हैं। वीडियो में आज उन सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Indiabulls Housing Finance दो सौ ग्यारह रुपये का शेयर पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में Indiabulls Housing Finance में चार परसेंट के आसपास की गिरावट है। दो सौ छब्बीस रुपए से ये लगातार टूट कर नीचे आया, दो सौ आठ तक पहुंचा, वापस बाउंस बैक किया इसने। एक साल की अगर हम बात करें तो पिछले एक साल में Indiabulls Housing Finance में नौ परसेंट का ग्रोथ नजर आया है। आप देखिए एक सौ साठ पे था, तीन सौ आठ पे पहुंचा, वो टूट गया, दोबारा तेजी दिखाई, लेकिन जैसे ही खबर आई कि प्रमोटर एग्जिट कर रहे हैं, प्रमोटर निकल रहे हैं यहाँ से, प्रमोटर बड़ी होल्डिंग बेच रहे हैं, कि टूट गया। ठीक है, उस वक्त अगर आप कई सारे न्यूज़ चैनल्स या मीडिया चैनल्स को अगर देखोगे तो वो लोग कह रहे थे कि भैया मास्टर स्ट्रोक है, मास्टर स्ट्रोक है, बड़े फंड हाउसेस ने खरीदारी करी है, यहाँ से ये और ऊपर जाएगा। लेकिन तब भी मैंने कहा था कि देखो मत खरीदना, ये टूटेगा, ये टूटेगा, और टूटा भी सही है। और तब मैंने ये भी कहा था कि अब अगर खरीदारी के मौके हैं, जिनको रिस्क लेना है, जिनको लगता है कि भैया प्रमोटर आए हैं, नए लोग आए हैं, यहाँ पर बड़े फंड हाउसेज आए हैं, उनके लिए खरीदारी का जो मौका है वो ढाई सौ रुपये नहीं है। ठीक है, ढाई सौ, दो सौ साठ रुपये नहीं है, वो एक, एक रिस्की लेवल है, वहां से हर बार प्रॉफिट बुकिंग आई है। तो मैंने पहले भी कहा था कि अगर दो सौ रुपये के नीचे मिलता है, अगर आपको खरीदारी ही करनी है यहाँ पर, तो जब भी दो सौ रुपये के नीचे मिले वो लेवल आपको चूज करना है, ना कि आप इसको ढाई सौ पे खरीदो, तीन सौ पे खरीदो, वो भैया प्रॉफिट बुकिंग का लेवल है। राकेश झुनझुनवाला जी ने जब खरीदारी करी थी यहाँ पर एक सौ सत्तर, एक सौ पचहत्तर पर, जब तीन सौ तक गया, उन्होंने भी आधी होल्डिंग बेच के भैया प्रॉफिट ले लिया था। ठीक है, आधी होल्डिंग ही है, दो परसेंट से भी ज़्यादा की खरीदारी करी थी राकेश झुनझुनवाला जी ने। अब उनके पास एक परसेंट के आसपास की होल्डिंग है, बड़ी होल्डिंग उन्होंने बेची थी जब तेजी आई थी। तो अगर आप किसी बड़े निवेशक को देखकर भी अगर आप उनके चीज़ों को कॉपी करते हो तो अपडेट आने में देर लगती है कि भैया उन्होंने कब बेच दिया, तो ये चीज़ों को भी ध्यान में रखा करो। और अगेन Indiabulls Housing, देखो मैं कह रहा हूँ कंपनी खराब नहीं है, ठीक है, लेकिन कंपनी के ऊपर कई सारे एलिगेशंस लगे हैं। तीन साल में इसका जो शेयर है वो बर्बाद हुआ है, बर्बाद हुआ है, कई सारे एलिगेशंस लगे इनके ऊपर कॉर्पोरेट गवर्नेंस के, टूट के नब्बे रुपए तक आया, लेकिन फिर भी ये टूटा नहीं है, मैनेज कर रहा है खुद को, गिरावट दिखा नहीं रहा है, लेकिन कोई इतनी बड़ी तेजी भी नहीं आई है। ठीक है, मिड कैप शेयर है 9,965 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स की बात करें तो एक करोड़ से भी ज़्यादा का है। बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं यहाँ पर। प्रमोटर आप देखें लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न जो है, ठीक है, वो ये है कि 9.72 परसेंट की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, जो पहले 21.69 परसेंट की थी। 12 परसेंट की होल्डिंग प्रमोटर ने एक ही क्वार्टर में बेची है। और एफ के पास 28.40 परसेंट की होल्डिंग है, जो उन्होंने खरीदारी करी है 27.13 परसेंट। म्यूचुअल फंड ने भी बड़ी खरीदारी करी है, बहुत बड़ी खरीदारी है ये। 2.44 परसेंट की होल्डिंग 4.29 परसेंट पर है। इंश्योरेंस कंपनी यहाँ पर नहीं है, ठीक है। एलआईसी के पास 9.86 परसेंट की होल्डिंग ज़रूर है यहाँ पर, हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर में एलआईसी ही है यहाँ पर। डिविडेंड आपको पे कर रहा है, लेकिन धीरे धीरे मुझे लगता है कि भी डिविडेंड कम हो जाएगा। अभी देखें तो पिछले साल इन्होंने तकरीबन नौ रुपये का डिविडेंड पे किया था। उससे पहले एक वो कंपनी थी जब चालीस चालीस से पैंतालीस रुपए का भी डिविडेंड पे करती थी, लेकिन अब मुझे लगता है कि धीरे धीरे इनका डिविडेंड पे आउट जो है वो कम होता हुआ नजर आ सकता है। Indiabulls Housing Finance सिर्फ सत्रह परसेंट लोग ही है जो बेचने की बात कर रहे हैं, वरना हर कोई कहता है खरीदो, एटी थ्री परसेंट लोग। यहाँ पर अगर देखें तो प्रमोटर ने डेफिनेटली बड़ी बिकवाली करी भी थी और उसके बारे में हमने आपसे बात भी करी। रेवेन्यू उनके लगातार टूट रहे हैं। सत्रह हज़ार करोड़ के रेवेन्यू थे, बाद में वो तेरह हज़ार करोड़ रहे और अब दस हज़ार करोड़ से भी कम है। 2022 फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो जो एस्टिमेट किया जा रहा है रेवेन्यू का वो डेफिनेटली इससे कम ही होने वाला है। 9,500 करोड़ के आसपास होगा, लेकिन कोई बड़ा रेवेन्यू नहीं होगा। ये एस्टिमेशन भैया कम ही है अभी भी। प्रॉफिट की मैं बात करूं तो प्रॉफिट इनके लगातार टूट रहे हैं। चार हज़ार करोड़ के प्रॉफिट अब बारह सौ करोड़ पर आ चुके हैं और 2022 फाइनेंशियल ईयर में जो एस्टिमेट किया जा रहा है वो 1100 करोड़ के आसपास का, मतलब कम ही होगा। प्रॉफिट भी कम होगा, रेवेन्यू भी कम होगा। और ये मैं इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि दो क्वार्टर के ऑलरेडी जो रिजल्ट्स आए हैं वो यही दिखाते हैं, वो उसी की मैंने एवरेज ली हुई है, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करने जाए इनके भैया दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट्स कब आएंगे तो अभी तक कोई डेट सामने नहीं आई, लेकिन जैसे ही डेट सामने आई डेफिनेटली मैं वीडियो बनाकर आपको इन्फॉर्म भी कर दिया करूंगा। Indiabulls Housing Finance डेफिनेटली खरीदारी का मौका है, ये कहना है टिकट है पर, क्योंकि शायद ओवरबोर्ड जोन में नहीं है और सस्ती कीमत पर मिल रहा है अभी। 7.89 का इसका पी रेशियो है, जबकि सेक्टर पी 27 है और 50% एनालिस्ट यहाँ पर खरीदारी करने की सलाह आपको देते हुए नजर भी आ रहे हैं। कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है, अच्छा पैसा बना है लॉन्ग टर्म में, बैंक एफडी से भी अच्छा। और अगेन मैं कह दूं, ये जो लॉन्ग टर्म की बात हो रही है वो लॉन्ग टर्म की बात हो रही है, ठीक है, लंबे समय की बात हो रही है, क्योंकि अगर पिछले तीन साल की मैं बात करूं तो पैसा किसी का नहीं बना है, अगर वो अभी तक बना है तो। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर इससे पहले शेयर दो सौ रुपये के आसपास था, चौदह सौ तक पहुंचा और जो गिरावट आई है वो आप सबके सामने है। और ये जो गिरावट आई है उसमें ऐसा नहीं है कि भैया बोनस दिया हो या स्प्लिट हुआ हो, ये शेयर प्राइस ही टूटा है, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करने जाए Indiabulls Housing Finance को लेकर, तो इनके शेयर होल्डिंग्स पैटर्न में अगर आप देखोगे दिसंबर क्वार्टर्स की तो आप समझ पाओगे कि कौन खरीद रहा है। यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो 28% की होल्डिंग रिटेल इन्वेस्टर्स के पास है, जो पहले 17% की थी। तो खरीदारी भैया रिटेल इन्वेस्टर्स ही ज़्यादातर कर रहे हैं यहाँ पर। अगर हम ये बात करते हैं कि भैया बड़े-बड़े ब्लैकस्टोन ने खरीदा, इन्होंने खरीदा, इसने खरीदा, उसने खरीदा, लेकिन इवेंचुअली जो होल्डिंग बढ़ी है वो रिटेल इन्वेस्टर्स की बढ़ी है। डेफिनेटली ब्लैकस्टोन ने खरीदारी करी है, मैं वो नहीं कह रहा हूँ, लेकिन मैं ओवरऑल अगर बड़े-बड़े फंड हाउसेस की मैं बात करूँ, ठीक है, तो उन्होंने भी डेफिनेटली जो आप देखेंगे 2.81% की होल्डिंग बढ़ी ज़रूर है, 4.27, ठीक है। डोमेस्टिक वालों की होल्डिंग 9.92% थी, आज वो उतनी ही है 9.91। एफ आई वालों ने बिकवाली करी है, 33% की होल्डिंग थी इनके पास, अब जाके हो गई है 29% की। अब यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर्स की मैं बात करूँ, रिटेल और अदर्स को मिला के 32% जो पहले थी, अब वो हो चुकी है 47% की। और उसमें भी जो मेजर खरीदारी हुई है वो सिर्फ रिटेल के द्वारा हुई, 17% की होल्डिंग थी रिटेल इन्वेस्टर्स के पास और अब वो हो चुकी है 28% की। तो देखो जो खरीदारी कर रहे हैं, ठीक है, मैं इस आर्ग्यूमेंट से मना नहीं कर रहा हूँ भैया कि बड़े-बड़े फंड हाउसेस नहीं खरीद रहे, वो भी खरीद ही रहे हैं, ठीक है, ब्लैकस्टोन ने खरीदा और लोगों ने भी खरीदा यहाँ पर, ठीक है, लेकिन वो यहाँ पर इन्वेस्टेड रहेंगे कि नहीं वो सवाल है। क्योंकि मैं एफ आई की होल्डिंग की मैं बात कर रहा हूँ, वो लगातार कम हो रही है, 33% की होल्डिंग थी, अब वो 29% पर आ चुकी है, जो 27% भी चली गई थी सितंबर क्वार्टर में, ठीक है। तो अभी के लिए मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि देखो मुझे Indiabulls Housing Finance में लॉन्ग टर्म के लिए अभी मैं यहाँ पर बेट नहीं लूँगा, भले ही इनका नया मैनेजमेंट हो, भले ही नई 3.0 की बात चल रही हो, भले ही बहुत कुछ चल रहा हो, लेकिन अभी के लिए मैं लॉन्ग टर्म में यहाँ पर नहीं बनूंगा। हाँ, शॉर्ट टर्म में मैं रिस्क ज़रूर ले सकता हूँ, अगर ये शेयर आपको 200 रुपये के नीचे मिलता है तो शॉर्ट टर्म के लिए मैं रिस्क लूँगा, और अगर मुझे पर शेयर 15-20 रुपये का फ़ायदा होगा तो एक बार के लिए मैं प्रॉफिट लूँगा और भाग जाऊँगा यहाँ से, ठीक है। इवन मेरी खुद की बाइंग की रिकमेंडेशन थी यहाँ पर, अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो जब ये शेयर आपको 160-170 रुपये के आसपास मिल रहा था इस लेवल पर, तब मेरी खुद की बाइंग रिकमेंडेशन थी। कई सारे वीडियोस मैंने बनाए थे, उस वक्त मैंने बनाए थे, लेकिन जब ये 250 रुपये के ऊपर निकल गया तब मैंने कहा था कि भैया बेचो और भाग जाओ यहाँ से, क्योंकि ये वो लेवल है जहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आती है और, और ये टूटेगा। हर बार 250 रुपये के लेवल को मैंने इस तरीके से कहा है कि प्रॉफिट लो और निकल लो। हालांकि 308 तक भी गया था, ठीक है, लेकिन वापस ही नीचे भी आया है, ठीक है। तो मैं यही कहूँगा कि 200 रुपये के नीचे का लेवल या उसके आसपास का लेवल जो है वो एक बार के लिए रिस्क लेने वाला लेवल है। लेकिन अगेन मैं कह रहा हूँ उन्हीं लोगों के लिए जो रिस्क लेने के लिए तैयार हो, ठीक है। अगर आपको रिस्क नहीं लेना है, अगर आपको भैया अच्छे शेयर्स चाहिए, स्ट्रॉन्ग शेयर चाहिए जिसमें भैया कोई कंट्रोवर्सीज नहीं है, कुछ नहीं है, जिसमें यह है कि हाँ भैया लॉन्ग टर्म में श्योर शॉट पैसा बनेगा और अच्छे से बनेगा, तब आप इनको अवॉइड कर सकते हो। यहाँ पे यह है कि अगर चल गया तो अच्छा चल, ये चल जाएगा, नहीं चला तो ये टूट भी जाएगा यहाँ से।
तो अभी के लिए Indiabulls Housing Finance, अगर आपको रिस्क लेना है, अगर आपकी रिस्क लेने की कैपेसिटी है तो ही यहाँ पर खरीदारी करें, और वो भी दो सौ रुपये के आसपास, ठीक है। उससे महंगा तो मैं नहीं खरीदूंगा, और जो लेवल होगा प्रॉफिट बुकिंग का वो ढाई सौ का हमेशा रहेगा यहाँ पर। जब भी वहाँ जाता है गलती से भी खरीदने की कोशिश मत करना, पहली चीज़ गलती से भी खरीदने की कोशिश मत करना। फ्यूचर में क्या होगा किसी को नहीं पता है, जो नए लोग आए हैं वो कैसे मैनेज करेंगे, संभालेंगे, ये ना आप जानते हैं ना मैं जानता हूँ, ठीक है, कोई नहीं जानता। लेकिन अभी के लिए जो चीज़ें हैं, भले ही नए लोग आए हैं, भले ही बड़े लोगों का नाम यहाँ पे लिया जा रहा हो, लेकिन भैया प्रमोटर ने एक बहुत बड़ी क्वांटिटी बेची है, उससे भी इनकार नहीं किया जा सकता। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Indiabulls Housing Finance के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.